नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. मौसम अपडेट, Haryana सहित दिल्ली एनसीआर में दोबारा फिर झमाझम बारिश की संभावना, आईएमडी ने दिया ये अपडेट। शनिवार को Haryana व एनसीआर दिल्ली में मानसून गतिविधियाँ बिखराव रूप में दर्ज की गई हैं। धीरे धीरे मानसून का फैलाव संपूर्ण भारत, विशेषकर संपूर्ण मैदानी राज्यों पर हो चुका है। Haryana में एनसीआर दिल्ली पर एक टर्फ रेखा बनेगी, जिसकी वजह से छह से आठ जुलाई के दौरान Haryana एनसीआर दिल्ली में झमाझम बारिश देखने को मिलेगी। बादलों की आवाजाही के बीच बिखरी हुई हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। रविवार को अल सुबह व दोपहर बाद कहीं कहीं पर हल्की बारिश होने की संभावना है। सीएमआईई की रिपोर्ट, बेरोजगारी में Haryana देश में टॉप पर बना हुआ है, कांग्रेस ने खट्टर सरकार को घेरा। बड़े दुर्भाग्य की बात है कि Haryana में हरियाणवी विरोधी सरकार चल रही है। Haryana के युवाओं को शिक्षा व रोजगार से वंचित रखना ही इस सरकार का मकसद है, ये कहना है पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा का। Hooda centre for monitoring Indian economy यानी सीएमआईई की ताजा रिपोर्ट पर प्रतिक्रिया दे रहे थे। इस रिपोर्ट के मुताबिक Haryana एक बार फिर से बेरोजगारी में देश में टॉप पर है। पिछले महीने के मुकाबले जून में बेरोजगारी छह परसेंट अधिक बढ़कर यानी तीस दशमलव छह प्रतिशत हो गई है, यानी प्रदेश का हर तीसरा व्यक्ति बेरोजगार है। यह दर राष्ट्रीय बेरोजगारी दर से चार गुना ज्यादा है। नहरों के किनारे सोलर पैनल लगाकर बिजली बनाएगी Haryana सरकार। Haryana के बिजली मंत्री रणजीत सिंह ने बताया कि प्रदेश सरकार द्वारा Haryana को बिजली के मामले में पूरी तरह से आत्मनिर्भर बनाने के लिए गंभीरता से कार्य किए जा रहे हैं। प्रदेश में जहां नए पावर प्लांट लगाने की योजना बनाई जा रही है, तो वहीं सौर ऊर्जा पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। नवीन एवं नवीकरणीय विभाग द्वारा प्रदेश की नहरों पर सोलर पैनल के जरिए पावर प्लांट लगाने का प्रस्ताव बनाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि प्रदेश में बड़ी बड़ी नहरों के दोनों ओर सोलर पैनल लगाए जाएंगे। बिजली उत्पादन के लिए चार जगहों जींद, कैथल, नरवाना व फतेहाबाद में पराली आधारित प्लांट लगेंगे। इन प्लांट से न केवल बिजली का उत्पादन होगा बल्कि कंप्रेस्ड बायोगैस भी उत्पादित होगी। किसानों को मिलेंगे आलू की तापरोधी उन्नत किस्मों के गुणवत्ताशील बीज। Haryana एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी यानी एचएयू ने किया अनुबंध। Haryana के किसानों को आलू की तापरोधी उन्नत किस्मों की गुणवत्ताशील बीज उपलब्ध होंगे। इसके लिए Haryana कृषि विश्वविद्यालय और पेरू देश के अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र के बीच सहयोग के लिए एक अनुबंध हुआ है। अनुबंध के अनुसार Haryana कृषि विश्वविद्यालय अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र से आलू की उच्च गुणवत्तायुक्त पौध सामग्री प्राप्त करके उसका संवर्धन करेगा और प्रदेश के किसानों को उपलब्ध करवाएगा। इससे आलू के उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि के साथ ही इसके अंतर्गत क्षेत्र में भी वृद्धि होगी, जिसके परिणाम स्वरूप किसानों की आमदनी बढ़ेगी और प्रदेश में रोजगार के अवसर पैदा होंगे।
शिक्षकों पर लटकी तलवार, जेबीटी से टीजीटी पदोन्नत तीन हजार नवासी टीचरों का नहीं मिला भर्ती रिकॉर्ड, शिक्षा विभाग ने किया तलब। शिक्षा विभाग ने अब से पहले भर्ती व जेबीटी से टीजीटी के पद पर पदोन्नत पाए गए टीचरों का रिकॉर्ड खंगालना शुरू कर दिया है। शिक्षा विभाग ने प्रदेश के ऐसे तीन हजार नवासी शिक्षकों की सूची तैयार की है जिनकी भर्ती के दौरान का रिकॉर्ड नहीं मिल पाया है। विभाग ने इस तरह के टीचरों को छह जुलाई को संबंधित जिला शिक्षा अधिकारी व डीडब्ल्यूओ के कार्यालय में सभी दस्तावेजों के साथ उपस्थित होने के निर्देश जारी किए हैं। इस तरह के शिक्षकों की संख्या सबसे ज्यादा हिसार में यानी दो तथा दूसरे नंबर पर भिवानी के शिक्षकों की संख्या है जो कि 210 है, जिनके परफॉर्मे भरवाकर रिकॉर्ड की जांच करवाई जाएगी। साथ ही विभाग ने इस तरह के शिक्षकों को चेताया है कि अगर वे निर्धारित तिथि को नहीं पहुंचते हैं तो उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई भी की जाएगी। किसानों को प्रति एकड़ सात हजार रुपए दे रही है Haryana सरकार, फटाफट उठाएं आप भी इस योजना का लाभ। जल संरक्षण सहित भूमिगत जलस्तर को सुधारने की दिशा में Haryana सरकार द्वारा अहम कदम उठाते हुए धान की फसल नहीं लगाने वाले किसानों को सात हजार रुपए प्रति एकड़ का अनुदान दिया जा रहा है। मेरा पानी मेरी विरासत योजना के तहत दिए जाने वाले इस अनुदान का लाभ लेने के लिए संबंधित किसान को मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर पंजीकरण करवाना जरूरी है। Haryana सरकार ने साल दो हजार बीस इक्कीस में मेरा पानी मेरी विरासत योजना की शुरुआत की थी। योजना के माध्यम से जल संरक्षण के लिए कार्य कर रहे लोगों व संस्थाओं को अनुदान दिया जा रहा है। इस वर्ष खरीफ सीजन में किसान धान की फसल को छोड़कर दूसरी फसल जैसे कि मक्का, कपास, अरहर, मूंग, मोठ, उड़द, ग्वार, सोयाबीन, तिल, मूंगफली, अरंडी या फिर बागवानी की फसल की खेती करता है तो उसे प्रति एकड़ सात हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। वाहन चालकों के लिए आई बड़ी अपडेट, बदल गए हैं ड्राइविंग लाइसेंस के नियम। अब बिना ड्राइविंग लाइसेंस गाड़ी चलाना बहुत महंगा पड़ने वाला है। अगर आप बिना लाइसेंस के वाहन चलाते पकड़े जाते हैं तो पाँच हजार रुपए जुर्माना चुकाना पड़ेगा। इसलिए अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो जल्दी बनवा लीजिए। केंद्र सरकार ने डीएल बनवाने के नियमों में भी बड़ा बदलाव कर दिया है। नए रूल्स के मुताबिक अब आपका ड्राइविंग लाइसेंस वही बनेगा जिस जिले से आधार कार्ड बना हुआ है। मतलब कि अब तक किसी भी जगह से ड्राइविंग लाइसेंस नहीं बनवा सकते हैं। सरकार की ओर से जारी किए गए नए नियम के तहत यदि आप लर्निंग ड्राइविंग लाइसेंस को परमानेंट करवाते हैं तो आपको उसी जिले में आवेदन करना होगा जिसके लिए उम्मीदवार को अपने आधार से संबंधित जिले में जाना पड़ेगा। परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आपको बायोमेट्रिक टेस्ट देना पड़ेगा। Haryana में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी शुरू, दो चरणों में हो सकते हैं चुनाव। Haryana में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारी शुरू हो गई है। इस बार पंचायत चुनाव में महिलाओं को 6228 ग्राम पंचायतों में से 50 फीसदी आरक्षण मिलेगा। सूत्रों की माने तो इस बार पंचायत चुनाव दो चरणों में हो सकता है। पहले चरण में सरपंच और पंच पद के लिए चुनाव होगा तो वहीं दूसरे चरण में जिला परिषद और बीडीसी सदस्यों के लिए वोट डाले जाएंगे। महिलाओं और एससी उम्मीदवारों के लिए आरक्षण का प्रावधान रहेगा। वहीं बीसीए श्रेणी को बिना आरक्षण दिए चुनाव होंगे। मतदाताओं को एक साथ जिला परिषद, बीडीसी, सरपंच, उप सरपंच और पंच के लिए वोट डालने होते हैं। ऐसे में मतदाता कई बार कंफ्यूज हो जाता है। हजारों की संख्या में कर्मचारियों की तैनाती व मतदाताओं की सुविधा को देखते हुए सरकार और आयोग दोनों ही दो चरण में चुनाव करवाने पर विचार कर रहे हैं। इस पर अंतिम निर्णय 22 जुलाई के बाद होगा।
Haryana में कच्चे कर्मचारियों की भर्ती पर रोक हटी, नौकरियों में गरीबों को मिलेगी प्राथमिकता। Haryana में बेरोजगार युवाओं की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। ऐसे में युवाओं को काफी परेशानी उठानी पड़ रही है, लेकिन Haryana सरकार उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आई है। अब Haryana के सरकारी विभागों में कर्मचारियों के अनुबंध आधार पर भर्ती की जाएगी। कई सरकारी महकमे जैसे कि बिजली बोर्ड, निगम और सरकारी संस्थाओं में यह भर्ती की जाएगी। आपको बता दें कि पिछले साल अट्ठाईस सितंबर को सरकार ने कच्चे कर्मचारियों की भर्ती पर रोक लगा दी थी, लेकिन अब वह रोक हटा दी है। गरीब परिवारों के युवाओं को इस नौकरी में प्राथमिकता दी जाएगी। डेरा सच्चा सौदा प्रमुख राम रहीम का ट्विटर अकाउंट बहाल, पांच साल पहले किया था बंद। सिरसा डेरा प्रमुख गुरमीत राम रहीम सिंह का ट्विटर अकाउंट फिर से बहाल हो गया है। साल 2017 में डेरा प्रमुख को साध्वी यौन शोषण मामले में दोषी करार दिए जाने के बाद हिंसा फैल गई थी। ट्विटर ने बाद में डेरा प्रमुख का ट्विटर अकाउंट बंद कर दिया था। करीब पांच साल के बाद ट्विटर ने डेरा प्रमुख का अकाउंट दोबारा बहाल कर दिया है, जिसके पश्चात शुक्रवार को डेरा प्रमुख ने ट्वीट किया। अवैध खनन से निपटने में अब ग्राम सचिवों और पटवारियों की ली जाएगी मदद, Haryana सरकार का बड़ा फैसला। Haryana में अवैध खनन के लिहाज से संवेदनशील और अति संवेदनशील इलाकों में खनन माफिया से निपटने के लिए अब ग्राम सचिवों और पटवारियों की भी ड्यूटी लगाई जाएगी। अवैध खनन वाले क्षेत्र में चौबीस घंटे कर्मचारी तैनात किए जाएंगे। मुख्य सचिव संजीव कौशल ने गत दिवस उपायुक्तों और पुलिस अधीक्षकों के साथ समीक्षा बैठक में खनन माफियाओं के खिलाफ तुरंत कार्रवाई करने के निर्देश जारी किए। साथ ही खनन विभाग के अधिकारियों को अवैध स्थलों का व्यक्तिगत रूप से दौरा कर रिपोर्ट भेजने को कहा है। Haryana की भर्ती परीक्षाओं में नकल व पेपर लीक होगा मुश्किल, Haryana एसएससी ने तैयार किया फुल प्रूफ प्लान। Haryana में सरकारी भर्तियों के लिए होने वाली परीक्षाओं में अब नकल करना या फिर पेपर लीक करना आसान नहीं रहेगा। इसे रोकने के लिए कर्मचारी चयन आयोग ने फुल प्रूफ प्लान तैयार कर लिया है। अब किसी भी परीक्षा के लिए प्रश्न पत्रों के तीन से चार सेट तैयार किए जाएंगे। यह सभी सेट अलग अलग प्रिंटिंग प्रेस में छपेंगे। प्रश्न पत्रों के इन चारों सेट में से कौन सा सेट परीक्षा के दौरान खोला जाएगा, इसका फैसला Haryana कर्मचारी चयन आयोग की टीम परीक्षा शुरू होने से मात्र पंद्रह मिनट पहले करेगी, ताकि नकल अथवा पेपर लीक की कतई गुंजाइश न रहे। Haryana में ढोसे की पहाड़ियों में बनेगा रोपवे, कौशल्या बांध और हथनीकुंड बैराज पर एडवेंचर गेम। Haryana के ऐतिहासिक व धार्मिक पर्यटन स्थलों को विकसित करने में जुटी प्रदेश सरकार पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कई कदम उठा रही है। इसी कड़ी में पर्यटन निगम ने नारनौल के नजदीक स्थित ढोसे की पहाड़ी में रोपवे बनाने और पौराणिक नदी सरस्वती की उद्गम स्थली आदिबद्री के जीर्णोद्धार की ओर कदम बढ़ाया है। पिंजौर में कौशल्या नदी पर स्थित डैम और यमुनानगर में हथनीकुंड बैराज पर साहसिक खेल शुरू करने की तैयारी है, जिससे पर्यटकों को लुभाया जा सके। देश के छह राज्यों में कोरोना के सबसे ज्यादा मामले, बीते 24 घंटे में सत्रह नए केस तो वहीं केरल, महाराष्ट्र के बाद तमिलनाडु में भी फैला संक्रमण। देश में कोरोना महामारी ने एक बार फिर से दस्तक दे दी है। पिछले 24 घंटों के दौरान सत्रह नए मामले सामने आए हैं, जबकि चौदह मरीज कोरोना से ठीक हो गए हैं, जबकि उनतीस संक्रमितों की मौत भी हो गई है। देश के छह राज्यों में कोरोना का सबसे ज्यादा कहर देखने को मिल रहा है। इनमें केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल और दिल्ली शामिल हैं। सबसे ज्यादा मामले केरल और महाराष्ट्र से सामने आ रहे हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस का दंश देने का आरोप झेल रहे चीन के वुहान शहर में भी कोरोना केस फिर से बढ़ने लगे हैं। 9 जुलाई को होगी वीडियो मुख्य और हाउस कीपर परीक्षा। दो घंटे की परीक्षा में पूछे जाएंगे 120 प्रश्न, एडमिट कार्ड हुए जारी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से 9 जुलाई को ग्रामीण विकास अधिकारी मुख्य भर्ती परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। पाँच पदों के लिए आयोजित होने वाली भर्ती परीक्षा में प्रदेश भर के एक लाख पिचहत्तर हजार स्टूडेंट शामिल होंगे। वहीं नौ जुलाई के दिन ही हाउस कीपर भर्ती परीक्षा भी आयोजित की जाएगी, जिससे ग्रामीण विकास अधिकारी की मुख्य परीक्षा नौ जुलाई को सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक आयोजित की जाएगी। वहीं हाउस कीपर की भर्ती परीक्षा नौ जुलाई के दिन ही यानी दोपहर बाद तीन बजे से लेकर शाम को छह बजे तक आयोजित की जाएगी। भर्ती परीक्षा के एडमिट कार्ड सात दिन पहले राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिए गए हैं। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।